नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं, यहाँ पर देखने वाले हैं सेमेस्टर वन, मतलब क्या देखने वाले हैं, फूड न्यूट्रिशन और हाइजीन के बारे में, जिसका आहार पोषण और स्वच्छता के बारे में हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो आज जो रहने वाला है वो हमारा होता है पार्ट नंबर फाइव, जिसमें देखने वाले हैं कैल्शियम। इससे पहले मैंने चार पार्ट आपको प्रोवाइड कर रखे हैं। कितने भाई पार्ट जो हैं वो चार प्रोवाइड कर रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे रखा है, वहां जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, आज हम बढ़ेंगे कैल्शियम की ओर। इससे पहले जो चार, सॉरी आज जो हाँ चार और जो पांचवा हो जाता है आपका पार्ट, पार्ट कौन सा होगा, पांचवा होगा, जिसमें हम क्या देखने वाले हैं, कैल्शियम को देखने वाले हैं। तो बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर, और जिसको भी इसकी PDF चाहिए डिस्क्रिप्शन में रखा है टेलीग्राम का लिंक, वहां पर जाके लिंक मिलेंगे आपके लिए, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं आप। ठीक है, तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन की ओर। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर दीजिएगा सभी लोग। कैल्शियम का मुख्य स्रोत है क्या है, गुड़, दूध, आलू या फिर चावल। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो बात करते हैं कैल्शियम का जो मुख्य स्रोत है वो हो जाता है दूध। जिन लोगों का आंसर बी आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कैल्शियम का सांद्र स्रोत नहीं है, कैल्शियम का जो है वो सांद्र स्रोत नहीं है, पालक, दही, दूध या फिर पनीर। तो सभी को पता है दूध से रिलेटेड पानी, दूध और दही हो जाएगा, सॉरी दूध, पनीर और क्या हो जाएगा, दही हो जाएगा। मगर पालक जो है, पालक में क्या होता है, विटामिन ए होता है, तो इसी में नहीं होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, शरीर भार का कितना प्रतिशत कैल्शियम का बना होता है? शरीर का जो भार है उसका कितना प्रतिशत कैल्शियम का बना होता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो हमारे शरीर में जो कैल्शियम होता है वो कितने परसेंट होता है, चार, आठ, दो या फिर छः। तो राइट आंसर हो जाएगा भाई दो परसेंट होता है कैल्शियम। कैल्शियम कितना होता है हमारे शरीर में, दो परसेंट होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। प्रौढ़ व्यक्ति के शरीर में कितना प्रतिशत कैल्शियम होता है? जो प्रौढ़ व्यक्ति होता है उसके शरीर में कितने प्रतिशत कैल्शियम होता है, ये आपको बताना है। बारह सौ ग्राम, सौ ग्राम, चौदह सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है। तो प्रौढ़ व्यक्ति में शरीर में कैल्शियम की जो परसेंटेज होती है वो 1200 ग्राम होती है। कितनी होती है भाई, 1200 ग्राम होती है। शरीर के भार का दो परसेंट, प्रौढ़ व्यक्ति के शरीर में बारह ग्राम, बारह सौ ग्राम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पसीने द्वारा किस पोषक तत्व की हानि होती है? जो पसीना निकलता है उसमें किस पोषक तत्व की हानि होती है हमारे शरीर से, वह आपको बताना है। विटामिन, कैल्शियम, वसा या फिर प्रोटीन की। तो पसीने के द्वारा किस पोषक तत्व की हानि होती है, तो वह होती है कैल्शियम की। राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई, राइट आंसर अपना बार रहने वाला है, कैल्शियम की हानि होती है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, जो हमारे पसीना होता है इसके द्वारा क्या निकलता है, कैल्शियम निकलता है। कैल्शियम के अवशोषण को कौन से पोषक तत्व बढ़ा देते हैं? जो कैल्शियम का अवशोषण होता है उसके लिए कौन से पोषक तत्व जो होते हैं बढ़ा देते हैं, आपको बताना है। Vitamin K E, vitamin D C, vitamin K A, vitamin A B, कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है।
तो कैल्शियम के अवशोषण को कौन से पोषक तत्व बढ़ा देते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा विटामिन डी और सी बढ़ा देते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कैल्शियम के अवशोषण में कौन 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 विघ्न पैदा करता है, ये आपको बताना है। कैल्शियम के अवशोषण में कौन कौन विघ्न पैदा करता है? कैल्शियम वसा या फाइटिक एसिड या हो जाता है ऑक्जेलिक एसिड, उपयुक्त सभी। कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है। कैल्शियम के अवशोषण में कौन कौन विघ्न पैदा करते हैं, रुकावट पैदा करते हैं? तो कैल्शियम भी, सेल्यूलोज और वसा ये भी करते हैं, और फाइटिक एसिड होता है वह भी करता है, और ऑक्जेलिक एसिड होता है ये भी करता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी हमारा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है फाइटिक फाइटिक एसिड कहाँ उपस्थित होता है? अनाज के ऊपरी छिलका पर, फल पर, सब्जियों पर, या फिर हो जाएगा दालों पर। राइट आंसर क्या होगा बताना है। फाइटिक एसिड क्या होता है? फाइटिक एसिड कहाँ होता है? ये होता है अनाज के ऊपरी छिलके पर। किस पर? अनाज के ऊपरी छिलके पर होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ऑक्जेलिक एसिड की उपस्थिति होती है। ऑक्जेलिक एसिड जो होता है उसकी उपस्थिति होती है पालक, चुकंदर, कोको, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो पालक एसिड जो होता है वो कहाँ पाया जाता है? पालक में, सॉरी ऑक्जेलिक एसिड जो होता है वो कहाँ उपस्थित होता है? पालक पर भी होता है, चुकंदर पर भी होता है, कोको पर भी होता है, और ये सभी हो जाएगा यहाँ पर फिर राइट आंसर। ठीक है, ऑप्शन नंबर दस जिन लोगों का आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, यहाँ कह रहा है अस्थियों व दांतों के निर्माण में सहायक होता है। क्या होता है? कैल्शियम, कार्बोज, वसा, विटामिन। सभी को पता है किसका बने होते हैं दांत जो होते हैं कैल्शियम और फास्फोरस के बने होते हैं, हड्डियां भी कैल्शियम और फास्फोरस की बनी होती हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दांतों का एनिमल का निर्माण होता है। दांतों का जो एनिमल होता है उसका निर्माण किससे होता है आपको बताना है। कोलेस्ट्रॉल से, ईस्टर से, या फिर हाइड्रोक्सी एपिटाइड से, या फिर हो जाएगा इथर से। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो जिन लोगों का आंसर यहाँ पर आ चुका है, दांतों का जो एनिमल होता है, जो सबसे कठोर अंग होता है मनुष्य के अंग, मनुष्य के शरीर का एनिमल, वो किसका बना होता है? ये होता है हाइड्रोक्सी एपिटाइड पदार्थ का। किसका? हाइड्रोक्सी एपिटाइड पदार्थ का। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका था ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कैल्शियम की कमी से कौन से रोग उत्पन्न होते हैं? कैल्शियम की जब कमी होती है तो कौन से रोग उत्पन्न होते हैं? रिकेट्स होता है, ऑस्टोमिले ऑस्टोमिलेसिया होता है, ऑस्टोपेरेसिस होता है, या ये सभी होते हैं। कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है।
तो आपको पता है रेकेट्स होता है, ये भी कैल्शियम की कमी से होता है। ऑस्टोमलेसियस होता है, ये भी आपके ऑस्टोमलेसिया होता है, ये भी आपके कैल्शियम की कमी से होता है। और ऑस्टोपेरेसिस जो होता है ये भी आपके कैल्शियम की ही कमी से होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये सभी आपका रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है टिटैनी श्रेणी मेखला, टिटैनी श्रेणी मेखला, अस्थि टेढ़ी, पैर धनुषाकार, यह सब किसकी कमी के कारण या लक्षण हैं, ये आपको बताना है। आयोडीन के, प्रोटीन के, आयरन के या फिर कैल्शियम के। जब हड्डी टेढ़ी होती हैं तो वो किसका कारण है भाई, कैल्शियम की कमी के लक्षण हो जाते हैं। राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर द। अब यहाँ से स्टार्ट होगा हमारा क्या, फास्फोरस। क्या स्टार्ट होने वाला है, फास्फोरस स्टार्ट होने वाला है। तो फर्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, राइट आंसर क्या होगा, शरीर में फास्फोरस का कितना भाग रहता है। जो हमारा शरीर है उसमें फास्फोरस का कितना भाग होता है, एक बटा दो, एक बटा एक, एक बटा चार, एक बटा एक तो एक ही हो गया ना, एक बटा चार या एक बटा छः, कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है। तो शरीर में जो फास्फोरस का, का भाग होता है वो कितना होता है, वह होता है एक बटा चार। कितना होता है भाई, एक बटा चार होता है। मतलब पच्चीस परसेंट जो भाग होता है वह किसका होता है, फास्फोरस का होता है। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, सॉरी पच्चीस परसेंट होना चाहिए, बीस परसेंट दिया, पच्चीस परसेंट है किसका होता है भाई, फास्फोरस का बना होता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है फास्फोरस सबसे ज्यादा किस खनिज तत्व के साथ मिलकर कार्य करता है। फास्फोरस जो है सबसे ज्यादा किस खनिज तत्व के साथ मिलकर कार्य करता है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो अभी आपको बताया था मैंने जो हड्डियां होती हैं, दांत होते हैं, वो किसके बने होते हैं, कैल्शियम और फास्फोरस के बने होते हैं। इसीलिए जो फास्फोरस सबसे ज़्यादा किस खनिज के साथ मिलकर कार्य करता है, वह कैल्शियम के साथ करता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है हड्डियों व दांतों में कितना प्रतिशत कैल्शियम होता है। हड्डियों व दांतों में कितने प्रतिशत कैल्शियम होता है, दस परसेंट, अस्सी परसेंट, पचास परसेंट या फिर साठ परसेंट। हड्डियों व दांतों में कितने प्रतिशत कैल्शियम होता है ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। ठीक है, हड्डियों व दांतों में कितने परसेंट कैल्शियम होता है भाई, अस्सी परसेंट तो होता है कैल्शियम, बाकी बीस परसेंट बचता है वो होता है phosphorus. Right answer option number बा हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अकादमिक कार्बन भी होंगे कुछ तो। आगे बढ़ते हैं, फास्फोरस के कार्य कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। उच्च ऊर्जा संबंधों का निर्माण, पोषक तत्वों के अवशोषण में या फिर अस्थि व दांतों में, ये सभी में। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है।
फास्फोरस के कार्य कौन कौन से हैं? तो उच्च ऊर्जा बंधकों के निर्माण में भी होता है, पोषक तत्वों के अवशोषण में भी इसका प्रयोग होता है और अस्थि व दांतों में तो होता ही है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी रहने वाला है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फास्फोरस के प्राप्ति के साधन कौन कौन से होते हैं? फास्फोरस के प्राप्ति के जो साधन होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? कहाँ कहाँ से हमें फास्फोरस प्राप्त होता है? दूध, अंडा, मांस, मछली, पनीर, यकृत, ये सभी। राइट आंसर क्या रहने वाला है? ये सभी, है ना, देख ही रहे हो, दूध, अंडा, मांस, मछली और पनीर, यकृत, इन सबसे क्या होता है? फास्फोरस प्राप्त होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बिना पॉलिश किए अनाजों की फास्फोरस किस रूप में होती है? बिना पॉलिश किए अनाजों की जो फास्फोरस होती है वह किस रूप में होती है आपको बताना है। सेल्यूलोज रेशे में, फाइटिक एसिड में, ऑक्जेलिक एसिड में या फिर ये सभी में। राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। बिना पॉलिश किए अनाजों की फास्फोरस किस रूप में होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? फाइटिक एसिड में। किसमें? फाइटिक एसिड में। जिन लोगों का आंसर आ चुका है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट हो जाएगा। बिना पॉलिश किए अनाजों की जो फास्फोरस होती है वो किस रूप में होती है? फाइटिक एसिड में होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फास्फोरस किसमें कम मात्रा में पाया जाता है? फल, सब्जी, पनीर, मेवे या फिर अंडा, सॉरी अंडा। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। फास्फोरस जो होगा किसमें कम मात्रा में पाया जाता है? तो सब्जी तथा फल में कम मात्रा में पाया जाता है, पनीर में ज्यादा होगा, मेवे में ज्यादा होगा, अंडे में तो प्रचुर मात्रा में होता ही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आरडीए, आरडीए जो है 2020, आरडीए 2020 के अनुसार कैल्शियम व फास्फोरस का अनुपात कितना है ये आपको बताना है। आरडीए आरडीए 2020 के अनुसार कैल्शियम व फास्फोरस का अनुपात कितना है? एक अनुपात एक, एक अनुपात दो, एक अनुपात तीन, तीन अनुपात दो। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये बताना है। तो आरडीए 2020 के अनुसार कैल्शियम और फास्फोरस का अनुपात हो जाता है एक अनुपात एक। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अनाज व दालों में पाए जाने वाले फास्फोरस का पाचन होता है। अनाज व दालों में पाए जाने वाले फास्फोरस का पाचन होता है जल्दी, देर से, बिल्कुल नहीं, बहुत जल्दी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। अनाज व दालों में पाए जाने वाले फास्फोरस का जो पाचन होता है वह कैसे होता है भाई? देर से होता है। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, फास्फोरस की कमी से क्या होता है? जो फास्फोरस है उसकी कमी से क्या होता है? थकान, अस्थियों में क्षय, भूख ना लगना, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये बताना है आपको।
फास्फोरस की कमी से हो क्या होता है? तो भाई थकान भी महसूस होती है, अस्थियों के क्षय होते हैं, टूटने का डर होता है, भूख ना लगती है, ये सभी यहाँ पर लक्षण हमें दिखाई देखने को मिलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पोषक तत्वों के अवशोषण व परिसंचरण में सहायक कौन सा तत्व होता है? पोषक तत्वों के अवशोषण व परिसंचरण में सहायक कौन सा तत्व होता है ये बताना है। Phosphorus, sodium, calcium, protein. Right answer क्या होगा ये आपको बताना है। इसमें अवशोषण में भी हो रहा है तत्वों के और परिसंचरण में भी हो रहा है, है ना, मतलब हमारे रुधिर के अंतर्गत भी हो रहा है इसका कार्य। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? फास्फोरस हो जाएगा। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर आ फास्फोरस बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मोटा अनाज में कितनी मात्रा में फास्फोरस होता है? जो मोटे अनाज होते हैं जैसे मक्का है, ठीक है, इसमें क्या होता है, कितने प्रतिशत फास्फोरस होता है वह आपको बताना है। छः पॉइंट उनतीस ग्राम, पाँच पॉइंट जीरो तीन ग्राम, सात ग्राम, छः पॉइंट चालीस ग्राम। राइट आंसर क्या रहने वाला होगा ये आपको बताना है। तो मोटे अनाज में कितनी मात्रा में फास्फोरस होता है? तो वह होता है छः पॉइंट उनतीस gram. Right answer option number आ रहने वाला है, छः पॉइंट उनतीस ग्राम। आगे बढ़ते हैं, डीएनए बा सॉरी डीएनए बा आर, कॉमा भी नहीं दे रखा है, अच्छा ऐसा है, डीएनए व आरएनए का कौन सा भाग फास्फोरस का है? पूछ रखा है डीएनए व आरएनए का कौन सा भाग फास्फोरस का है बताना है। फास्फोरस, फास्फोरस न्यूक्लिक एसिड और फास्फोलिपिड या फास्फोरिक अम्ल। तो यहाँ पर कौन सा राइट होगा? डीएनए व आरएनए का कौन सा भाग फास्फोरस है? तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। क्या होगा? फास्फोरस न्यूक्लिक एसिड होगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। डीएनए व आरएनए का कौन सा भाग फास्फोरस है? तो फास्फोरस न्यूक्लिक एसिड हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फास्फोरस प्रोटीन के साथ मिलकर कौन सी प्रोटीन का निर्माण करता है? जब फास्फोरस प्रोटीन के साथ मिलता है तो कौन सी प्रोटीन का निर्माण होता है ये आपको बताना है। फास्फोप्रोटीन, फास्फो एमिनो एसिड या फास्फोलिपिड, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। जब फास्फोरस प्रोटीन के साथ मिलता है तो फास्फोप्रोटीन बनती है। कौन सी बनती है भाई? फास्फोप्रोटीन बनती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दूध में फास्फोरस उपस्थित रहता है वसा रूप में, ग्लूटिन रूप में, केसीन रूप में, लैक्टोज रूप में, किस रूप में होता है ये आपको बताना है। दूध में उपस्थित फास्फोरस।
दूध में उपस्थित फास्फोरस उपस्थित होता है, किसमें होता है? वसा में, ग्लूटीन रूप में, केसीन रूप में, लैक्टोज रूप में। तो ये किसमें होता है भाई? केसीन रूप में होता है। किसमें होता है? केसीन रूप में होता है। बहुत ही important question हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अंडे के पीले भाग में फास्फोरस उपस्थित उपस्थित रहता है। न्यूक्लियोप्रोटीन, संयुक्त प्रोटीन, फास्फोप्रोटीन, साधारण प्रोटीन, किस रूप में उपस्थित होता है ये आपको बताना है। अंडे के पीले भाग में फास्फोरस उपस्थित रहता है, किसमें रहता है? न्यूक्लियोप्रोटीन में रहता है। कैसे रहता है भाई? न्यूक्लियोप्रोटीन में रहता है। बहुत ही important question आते हैं ये। दूध में फास्फोरस उपस्थित होता है किसमें? केसीन के रूप में। अंडे के पीले भाग में फास्फोरस उपस्थित होता है न्यूक्लियो और प्रोटीन के रूप में। किसके? न्यूक्लियो और प्रोटीन के रूप में उपस्थित होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बाजार में फास्फोरस की मात्रा होती है, अरे सॉरी मैं भी कह रहा हूँ, बाजरा में, सॉरी बाजरा में फास्फोरस की मात्रा कितनी होती है ये आपको बताना है। 0.13 ग्राम, 0.35 ग्राम, 0.50 ग्राम, 1 ग्राम। राइट आंसर बताना है बाजरा में फास्फोरस की मात्रा कितनी होती है। तो जिन लोगों का आंसर यहां पर आ चुका है 0.35 ग्राम बिल्कुल राइट हो जाएगा। बाजरा में फास्फोरस की जो मात्रा होती है 0.35 ग्राम होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गाय के दूध में फास्फोरस की मात्रा होती है कितनी होती है आपको बताना है। 0.09 ग्राम, 3.01 ग्राम, 1.02 ग्राम, 2.02 ग्राम, कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है ये आपको बताना है। गाय के दूध में फास्फोरस की मात्रा जो होती है वह कितनी होती है ये आपको यहाँ पर बताना था। तो जिन लोगों का भी आंसर आ चुका है यहाँ पर 0.09 ग्राम बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कितना? 0.09 ग्राम बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, शेष बची फास्फोरस शरीर में कहां से उपस्थित होगी, उत्सर्जित होगी? शेष बची फास्फोरस शरीर में कहां से उत्सर्जित होगी? गुर्दे से, किडनी से, यकृत से, अमाशय से। राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। शेष बची फास्फोरस जो होगी शरीर के कहां से उत्सर्जित होगी ये आपको बताना है। तो ये कहां से हो जाएगी भाई? गुर्दे से हो जाएगी। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। फास्फोरस कहां से उत्सर्जित होगी? गुर्दे से उत्सर्जित रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब यहां से स्टार्ट होने वाला है हमारा सोडियम। क्या स्टार्ट होने वाला है भाई? सोडियम स्टार्ट होने वाला है। तो फर्स्ट ही क्वेश्चन आपके सामने सोडियम का हो जाता है। आहार में स्वाद के लिए एक महत्वपूर्ण तत्व है, वह क्या है? आहार में जब हम आहार लेते हैं उसमें स्वाद के लिए एक महत्वपूर्ण तत्व है, वह क्या है? Sodium nitrate, sodium chloride, sodium साधारण सोडियम, सोडियम बेंजोएट। यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है।
तो खाने के रूप में प्रयोग कौन सा होता है भी? सोडियम क्लोराइड होता है, यही हमारे स्वाद के रूप में प्रयुक्त होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे कह रहा है प्रौढ़ व्यक्ति के शरीर में कितना सोडियम उपस्थित होगा। जो प्रौढ़ व्यक्ति है उसके शरीर में कितना सोडियम उपस्थित होगा ये आपको बताना है। छियानवे ग्राम, 120 ग्राम, 100 ग्राम या फिर 150 ग्राम। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। प्रौढ़ व्यक्ति के शरीर में जो सोडियम की मात्रा होती है वो कितनी होती है? 100 ग्राम होती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सोडियम क्लोराइड को किस नाम से जानते हैं? नमक, पारा, टिटेनियम, मरकरी, किस नाम से जाने जाते हैं ये आपको बताना है, ठीक है। तो सोडियम क्लोराइड को किस नाम से जानते हैं? तो इसे नमक के रूप में जानते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अम्ल व क्षार स्थिति का संतुलन किसका कार्य है? अम्ल व क्षार के स्थिति का संतुलन किसका कार्य है? पोटेशियम, सोडियम, क्लोरीन या कैल्शियम। अम्ल व क्षार स्थिति का संतुलन किसका कार्य है ये आपको बताना है। अम्ल व क्षार का संतुलन कौन करता है? तो करता है भाई sodium. Right answer option number बारह रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, शरीर में सोडियम के अणु किस रूप में रहते हैं? जो शरीर है उसमें सोडियम के जो अणु होते हैं वह किस रूप में रहते हैं ये आपको बताना है। क्लोराइड, फास्फेट बा प्रोटीनेट या हो जाएगा कार्बोनेट, ये सभी कौन सा राइट आंसर रहने वाला है ये आपको बताना है। तो शरीर में सोडियम के अणु किस रूप में रहते हैं? क्लोराइड के रूप में भी रहते हैं, फास्फेट प्रोटीनेट के रूप में भी होते हैं और कार्बोनेट के रूप में भी रहते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त तो सभी रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, सोडियम के कार्य क्या हैं? प्लाज्मा के रसाकर्षण रसाकर्षण में, जल संतुलन बनाने में, उत, उत्तक द्रव्यों के रसाकर्षण में या फिर ये सभी में। तो जो सोडियम के जो कार्य होते हैं वो प्लाज्मा के रसाकर्षण भी करता है, उत्तक द्रव्यों का रसाकर्षण भी करता है, जल संतुलन बनाने भी करता है। तो राइट आंसर कौन सा आएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा, उपयुक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है सोडियम की प्राप्ति के साधन कौन से हैं आपको बताना है। सोडियम की जो प्राप्ति है उसके साधन कौन से हैं? नमक, पनीर, समुद्री मछली, ये सभी। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। सोडियम की प्राप्ति के साधन कौन से हैं? सोडियम कहाँ से प्राप्त होता है भाई? नमक से तो होता ही है, पनीर से भी होता है क्योंकि दूध में क्या होती है सभी होती हैं, और समुद्री मछली तो आप जानते हो उसमें क्या होगा, नमक होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, प्रतिदिन सोडियम की मात्रा लेनी चाहिए। प्रतिदिन सोडियम की मात्रा आपको कितनी चाहिए ये आपको बताना है। दो से छह ग्राम, तीन से चार ग्राम, एक से दो ग्राम या फिर पांच ग्राम। नमक की यहाँ पर बात हो रही है, कितने प्रतिशत लेनी चाहिए प्रतिदिन, कितने लेनी चाहिए ग्राम में।
कितना चाहिए भाई? टू से छः ग्राम होना चाहिए, मतलब दो से छः ग्राम लेना चाहिए नमक की मात्रा, मतलब सोडियम की मात्रा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, सोडियम शरीर से किसके द्वारा निकलता है? जो सोडियम होता है वो शरीर से किसके द्वारा निकलता है? किडनी द्वारा, पसीने द्वारा, हाथों द्वारा, यकृत द्वारा। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। सोडियम जो होता है वो शरीर से किसके द्वारा निकलता है? तो यह निकलता है पसीने के द्वारा। किसके? पसीने के द्वारा ही सोडियम निकलता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जी मिचलाना, पेट व टांगों की मांसपेशियों में ऐंठन, यह किसकी कमी से होते हैं ये आपको बताना है। जी मिचलाना, पेट व टांगों की मांसपेशियों में ऐंठन, यह किसकी कमी से होते हैं? Iodine, sodium, zinc, chlorine. Right answer क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो जी मिचलाना, पेट व टांगों की मांसपेशियों में ऐंठन जो होती है वह सोडियम के कारण होती है। किसकी? सोडियम की कमी के कारण होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आवश्यकता से अधिक सोडियम शरीर से किसके द्वारा निष्कासित किया जाता है? मूत्र द्वारा, किडनी द्वारा, यकृत द्वारा, सभी के द्वारा। कौन सा राइट होगा आपको बताना है। आवश्यकता से जब कभी अधिक आप सोडियम लोगे तो किसको निष्कासित होगा भाई? शरीर के मूत्र के द्वारा होगा। शरीर से मूत्र के द्वारा वह बाहर निकल जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, श्रमिकों में अधिक मात्रा में पसीने द्वारा सोडियम की हानि होती है, इससे रोग क्या होता है ये आपको बताना है। बताना है अमोनिया, मलेरिया, हिट क्रैम्पस या फिर बुखार। कौन सा राइट रहने वाला है ये आपको बताना है। श्रमिकों में अधिक मात्रा में पसीने द्वारा सोडियम की हानि होती है, इससे जो रोग होता है वो होता है हीट क्रैम्पस। क्या? हीट क्रैम्पस नामक रोग उत्पन्न हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अधिक परिश्रम या गर्म वातावरण में कितना पसीने कितना पसीने के रूप में सोडियम उत्सर्जित होता है? अधिक परिश्रम करो या फिर गर्म वातावरण में अगर आप रहते हो तो आपके पसीने से कितना सोडियम जो उत्सर्जित होता है वो आपको बताना है। एक से दस ग्राम, दस से बीस ग्राम, पाँच से दस ग्राम या फिर दस से पंद्रह ग्राम। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। अधिक परिश्रम गर्म वातावरण में रहोगे तो आपके शरीर से कितने परसेंट, कितने प्रति सॉरी कितने ग्राम जो होता है सोडियम उत्सर्जित होता है, निकलता है, तो वह 10 से 20 ग्राम निकलता है। कितने? 10 से 20 ग्राम बाहर निकल जाता है। आगे बढ़ते हैं, सोडियम किन बीमार बीमारी में नहीं दिया जाता? सोडियम जो होता है वह किस बीमारी में नहीं दिया जाता? यकृत की बीमारी में, गर्भकालीन विषाक्तता में, गुर्दे की बीमारी में या फिर ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? यकृत की बीमारी है तब भी नहीं दिया जाएगा और ना ही गर्भपात गर्भकालीन व्यवस्था विषाक्तता है तब भी नहीं दिया जाएगा, और गुर्दे की बीमारी होगी तो, तो नहीं दिया जाएगा। तो राइट आंसर क्या जाएगा? ये सभी रहने वाला है। ऑप्शन नंबर दस जिन लोगों का आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, हृदय की बीमारी में क्या आहार में शामिल नहीं है? अगर आपको हृदय की बीमारी है तो आपके आहार में क्या शामिल नहीं किया जाएगा? संतुलित नमक, हल्का नमक, अधिक नमक या फिर ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? अधिक नमक आपको खाने के लिए मना किया जाएगा। अगर आपको हृदय की कोई बीमारी है तो आपको आहार में नमक नहीं लेना चाहिए, मतलब कम मात्रा में लेना चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सोडियम का अवशोषण कहाँ होता है? सोडियम का जो अवशोषण होता है वो कहाँ होता है आपको बताना है। बड़ी आंत में, यकृत में, किडनी में या फिर छोटी आंत में। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। सोडियम का जो अवशोषण होगा वो कहाँ होगा? छोटी आंत में होगा। अवशोषण कहाँ से स्टार्ट होता है? छोटी आंत से स्टार्ट होता है। आगे देखते हैं क्या रहा है, गुर्दों में सोडियम उत्सर्जन का कार्य कौन करता है? गुर्दों में सोडियम उत्सर्जन का जो कार्य होता है वो कौन करता है? पिट्यूटरी ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि या एड्रिनल ग्रंथि। कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है। तो गुर्दे में जो सोडियम उत्सर्जन का कार्य करेगी वो कौन करेगी? पिट्यूटरी ग्रंथि करती है। कौन करती है भाई? पिट्यूटरी ग्रंथि करती है, ठीक है। जो कहाँ होती है? हमारे गुर्दे के जस्ट ऊपर होती है पिट्यूटरी ग्रंथि। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, कौन से हार्मोन की कमी से सोडियम अधिक निकलता है? हाँ तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम कौन सा देख रहे थे क्वेश्चन? क्वेश्चन देख रहे थे 18। यहाँ पर कह रहा है कौन से हार्मोन की कमी से सोडियम अधिक निकलता है? हार्मोन्स की कमी से अधिक निकलता है। उत्सर्जन में कौन कार्य करता है? पिट्यूटरी ग्रंथि। अब किसकी कमी से अधिक निकलता है ये आपको बताना है, ठीक है। Glucagon, thyroxine, insulin, adrenal corticoid hormones, कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है? कौन से हार्मोन्स की कमी से सोडियम अधिक निकलता है? तो वो निकलता है एड्रिनल कार्टिकाइड हार्मोन्स। कौन सा? एड्रिनल कार्टिकाइड हार्मोन्स के द्वारा अधिक निकलता है। जब कोई घबराहट होती है या फिर कोई डर जाता है, ठीक है, या कोई डर जाता है ऐसी स्थिति देखकर, तो वहां पर क्या होता है, एड्रिनल कार्टिकाइड हार्मोन्स निकलता है और सोडियम क्या हो जाता है, अधिक निक, अधिक निकसातित प्रकार से कह सकते हैं निकलता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अधिक सोडियम की हानि से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? अगर अधिक सोडियम की हानि हो रही है तो कौन सा रोग उत्पन्न होगा? एडिशन रोग, पीलिया, डायरिया या फिर ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। अधिक सोडियम की हानि से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? एडिशन रोग उत्पन्न होता है। कौन सा? एडिशन रोग उत्पन्न होता है अधिक सोडियम की हानि होने पर, ठीक है। सोडियम, नमक, एडिशन आयोडीन एडिशन, इस प्रकार से याद कर लेना, ठीक है, आयोडीन एडिशन, ठीक है, इस प्रकार से याद रहेगा। नमक से क्या होता है, आयोडीन होता है, आयोडीन एडिशन, आयोडीन एडिशन, इस प्रकार से आपको याद रहेगा, ठीक है। क्या होता है, एडिशन रोग उत्पन्न हो जाता है सोडियम की हानि के कारण। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अधिक सोडियम शरीर से एकत्रित होगा, अधिक सोडियम सॉरी शरीर में एकत्रित होगा तब कौन सा रोग होगा, यह पता निकलता है तो कौन सा होता है, अभी हमने देखा था एडिशन रोग। अब वो कह रहा है अधिक एकत्रित होगा तो कौन सा होगा, मलेरिया, एडिशन रोग, ओडिमा या फिर डायबिटीज। कौन सा राइट, कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है। कौन सा राइट होगा तो आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा भाई, ओडिमा रोग हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, ओडिमा रोग हो जाएगा। हमारे जो आ, कह सकते हैं टिश्यू हैं, जो उत्तक हैं, वो क्या होंगे भाई, उनमें पानी जमा हो जाएगा, वह फूल जाएंगे, ठीक है। तो अधिक सोडियम शरीर से एकत्रित हो एकत्रित होगा तो कौन सा रोग होगा, ओडिमा रोग हो जाएगा। कम होगा तो एडिशन रोग हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? जो साधारण नमक होती है उसका रासायनिक नाम क्या होता है? Benzene, sodium chloride, potassium chloride, sodium benzoate. कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है। तो साधारण नमक या नमक कौन सी होती है? सोडियम क्लोराइड होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। अब यहाँ पर क्या देखेंगे हम, पोटेशियम यहाँ से स्टार्ट हमारा होने वाला है। क्या? पोटेशियम यहाँ से स्टार्ट होने वाला है। तो पोटेशियम से रिलेटेड फर्स्ट क्वेश्चन आता है, पोटेशियम खनिज लवण शरीर में कहाँ उपस्थित रहता है? जो पोटेशियम खनिज लवण है वो शरीर में कहाँ उपस्थित हो उपस्थित रहता है, आपको बताना है। अंतःकोशिकीय द्रव्यों में, लाल रक्त कणिकाओं में, या मांसपेशियों में, या फिर ये सभी। तो पोटेशियम कहाँ मौजूद होता है ये आपको बताना है हमारे शरीर में। पोटेशियम खनिज लवण शरीर में कहाँ उपस्थित है? देखो अंतःकोशिकीय द्रव्यों में मिलेगा आपके लिए, लाल रक्त कणिकाओं में मिलेगा, मांसपेशियों में मिलेगा, क्योंकि सभी मिलेगा शरीर में। तो, तो राइट क्या हो जाएगा, यह सभी हो जाएगा। कह रहा है यहाँ पर नित्य प्रति आहार में पोटेशियम की मात्रा कितनी आवश्यक होती है ये आपको बताना है। अभी हमने देखा था सोडियम की कितनी होती है, दो से छह ग्राम होती है। कितने? दो से छह ग्राम हमें नमक लेना चाहिए पर डे। अब वो कह रहा है नित्य प्रति आहार में पोटेशियम की मात्रा कितनी आवश्यक होती है? एक से तीन ग्राम, पाँच से छह ग्राम, डेढ़ से छह ग्राम, दो से पाँच ग्राम। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो नित्य प्रति आहार में पोटेशियम की मात्रा कितनी आवश्यक होती है? तो वह होती है 1.5 से 6 ग्राम, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। पोटेशियम के कार्य आपको बताना है। पोटेशियम के कार्य हैं हृदय स्पंदन की गति को नियंत्रित करना, मांसपेशियों के संकुचन को नियंत्रित करना, एंजाइम के स्राव को बढ़ाने में भी सहायता करना, उपयुक्त सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है।
तो पोटेशियम का जो कार्य होता है वो क्या होता है, हृदय स्पंदन की गति को नियंत्रित करना, कि हृदय की जो धड़कन है वो सामान पर सामान बनी रहे। आगे की बात करते हैं, मांसपेशियों के संकुचन को नियंत्रित करना, मांसपेशियां चलाने का कार्य भी इन्हीं का होता है, नियंत्रित करना उनके लिए। और एंजाइम के स्राव को बढ़ाने में भी सहायता करती हैं। जब हम किसी को आप कह सकते हैं कि एंजाइम बढ़ेगा, ठीक है, तभी तो हम कोई कार्य कर पाएंगे, इस प्रकार से हाथ चला पाएंगे, ठीक है। हाथ ज़्यादा करेंगे तो क्या निकलता है, लैक्टिक एंजाइम होता है, एकत्रित हो जाता है, ठीक है। प्रकार सभी हो जाएंगे, सॉरी लैक्टिक नहीं, अच्छा क्या कहते हैं, ध्यान नहीं आ रहा मेरे लिए, ठीक, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा, उपयुक्त तो सभी रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पोटेशियम की प्राप्ति के स्रोत कौन कौन से हैं। जो पोटेशियम की प्राप्ति होती है उसके स्रोत कौन से हैं, दूध है, अंगूर है, नींबू है, ये सभी। राइट आंसर क्या रहने वाला है, पोटेशियम कहाँ से प्राप्त होगा, दूध से भी होगा, अंगूर से भी होगा, नींबू से होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये सभी रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। संतरा मक्का का संतरा मक्का का आटा, चावल, खीरा, ककड़ी, टमाटर, आंडू अच्छे स्रोत हैं। किसके अच्छे स्रोत, पोटेशियम, आयरन, आयोडीन, जिंक। तो भाई जिंक तो मिलेगी नहीं इनमें, ठीक है, आयोडीन भी नहीं अच्छे स्रोत में, और बात करते हैं आयरन भी नहीं मिलेगा। पोटेशियम क्या मिलेगा, इसके में अच्छे स्रोत में हमें मिलने वाला है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पोटेशियम। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, वनस्पति भोज्य पदार्थों में पोटेशियम पाया जाता है। जो वनस्पति भोज्य पदार्थ हैं उनमें पोटेशियम पाया जाता है। इसके निम्न स्रोत होते हैं, गर्म पानी, चाय व कोको, आम और आंवला। इसका निम्न स्रोत क्या होता है आपको बताना है। चाय और कोको जो होते हैं वो पोटेशियम के निम्न स्रोत होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सामान्य वयस्क को कितनी मात्रा में पोटेशियम ग्रहण करना चाहिए? सामान्य वयस्क जो व्यक्ति होता है उसे कितनी मात्रा में पोटेशियम ग्रहण करना चाहिए बताना है। 3.3 ग्राम प्रतिदिन, 3.05 ग्राम प्रतिदिन, 1 ग्राम प्रतिदिन या 3.14 ग्राम प्रतिदिन। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो क्या हो जाएगा राइट, सामान्य वयस्क को कितने प्रतिशत पोटेशियम लेना चाहिए? तो तीन और तीन क्या करेंगे, छः, और छः को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं ना, तो P और छः बातें की है, तो पोटेशियम कितना हो जाएगा भाई, 3.3 ग्राम प्रतिदिन हो जाएगा, और इसे आप भूलोगे भी नहीं अब, ठीक है। ठीक है, हमने बना दी। आगे देखते हैं, किस रोग में पोटेशियम की मात्रा रक्त में कब बढ़ती है? किस रोग में पोटेशियम की जो मात्रा होती है वह रक्त में बढ़ जाती है? एडिसिन, मलेरिया रोग, डायरिया रोग, एनीमिया रोग, ये आपको बताना है कौन सा राइट होगा।
तो यहाँ पर भी एडिसन रोग हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। वहां पर क्या हो रही थी, मात्रा कम हो रही थी सोडियम की, तो एडिसन रोग हो रहा था। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, पोटेशियम की मात्रा अगर रक्त में बढ़ती है तो कौन सा हो रहा है, एडिसन रोग हो रहा है, ठीक है। ध्यान रखना, सोडियम की मात्रा कम होगी और पोटेशियम की मात्रा बढ़ेगी तो कौन सा होगा, एडिसन रोग हमारा होने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, अनियमित धड़कन, नाजुक हड्डियां, अनिद्रा, भूख ना लगना, यह सब किस खनिज तत्व की कमी से उत्पन्न होते हैं? सोडियम, पोटेशियम, जिंक, कैल्शियम। अनियमित धड़कन तो आपको पता ही चल गई, नाजुक हड्डियां, कमजोर हड्डियां, ठीक है, नियंत्रित ना होना उनका, अनिद्रा, नींद ना आना, भूख ना लगना, ये सब किससे हैं, पोटेशियम के कार्य हैं। हमारा शरीर संतुलन को छोड़ देता है, एक प्रकार संतुलन नहीं बना पाता, तो किसके कारण, पोटेशियम की कमी के कारण। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पोटेशियम रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, पोटेशियम की कमी से निम्न समस्याएं जन्म लेती हैं। त्वचा सूखी हो जाती है, शुष्क त्वचा हो जाती है, जल्दी तो सॉरी भद्दी त्वचा हो जाती है, उपरोक्त सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो पोटेशियम की हमारे अंदर कमी होगी तो क्या होगा, त्वचा सूखी होगी और शुष्क त्वचा होगी और भद्दी त्वचा होगी, तो राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। तो अब यहाँ से स्टार्ट हमारा क्या होता है भाई, आयरन स्टार्ट होता है, लोहा स्टार्ट होता है, ठीक है। बढ़ते हैं आयरन की ओर। तो क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में आयरन की मात्रा कितनी होगी? एक स्वस्थ व्यक्ति है, उसके शरीर में जो आयरन की मात्रा है वो कितनी होगी, चार ग्राम, दस ग्राम, आठ ग्राम या फिर नौ ग्राम। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। आयरन की मात्रा कितनी होगी ये आपको बताना है। तो आई हम कैसे लिखते हैं भाई, आई लिखते हैं इस प्रकार से, ठीक है, आई लिखते हैं इस प्रकार से ना। अब यहाँ पर देखो ये क्या है, इस प्रकार से, इस प्रकार से क्या है भाई, ये बन जाता है हमारा फोर, क्या बन जाता है फोर। तो इसमें कितनी होती है भाई, चार ग्राम होती है। ट्रिक बना दी हमने। आई कैसी होती है भाई, आई होती है ऐसी, है ना, चार की तरह बनी हुई होती है इस प्रकार से। क्या कह सकते हैं, चार ग्राम आपको याद रहने वाला है। एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में आयरन की मात्रा कितनी होती है, चार ग्राम होती है, फोर ग्राम होती है। आगे देखते हैं यहाँ पर सत्तर प्रतिशत लोहा का इस्तेमाल कहाँ होता है, हीमोग्लोबिन में, यकृत में, रक्त में या फिर धमनी में। कौन सा राइट होगा ये आपको बताना है। सबको पता है किसमें होता है भाई, हीमोग्लोबिन के निर्माण में होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आयरन के कार्य हैं रक्त निर्माण, कार्बन डाइऑक्साइड का संवहन करना, ऑक्सीजन का संवहन करना, उपयोग सभी। तो आपको पता है हीमोग्लोबिन क्या करता है, रक्त निर्माण करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने में तथा ऑक्सीजन को अंदर ले जाने में सब में क्या करता है, मदद करता है। तो राइट आंसर आएगा उपयुक्त सभी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा हीमोग्लोबिन डैश कौन से डैश तत्व मिलकर बनते हैं, हीमोग्लोबिन किन किन से मिलकर बना होता है ये आपको बताना है। आयरन वसा, आयरन प्रोटीन, आय विटामिन आयरन या फिर आयरन कार्बोज। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो हीमोग्लोबिन किससे बना होता है? हिम प्लस ग्लोबिन से बना होता है। हिम प्लस ग्लोबिन से होता है। तो इसमें कौन कौन देखने को मिलते हैं? आयरन और प्रोटीन देखने को मिलते हैं। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मांसपेशियों में आयरन कितने प्रतिशत मात्रा में पाया जाता है? अब मांसपेशियों की बात हो रही है तो मांसपेशियों में कितने परसेंट होगा? तो यही वही होगा भाई, चार परसेंट होगा, है ना। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है चार परसेंट बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अस्थि मज्जा में आयरन की मात्रा कितनी होती है? जो अस्थि मज्जा होता है उसमें आयरन की मात्रा कितनी होती है? चालीस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट या फिर तीस परसेंट। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। जो अस्थि मज्जा है उसमें कितनी होती है? बोन मेरो है, ठीक है, उसमें कितनी होती है? तो अस्थि मज्जा में आयरन की जो मात्रा होती है वो कितनी होती है भाई? पच्चीस परसेंट होती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आयरन के प्रमुख स्रोत कौन कौन से हैं? आयरन के जो स्रोत है वो कौन कौन से हैं? संतरा, अंडा, आंवला, दूध। प्रमुख स्रोत कौन सा है आयरन का? लोहे का। तो वह कौन हो जाता है ये आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है भाई, अंडे में प्रचुर मात्रा में आयरन पाया जाता है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर फिर, ठीक है। रक्त प्लाज्मा में लोहा कितनी मात्रा में होता है? जो रक्त प्लाज्मा है उसमें लोहे की मात्रा कितनी होती है ये आपको बताना है। तीस पर, तीन परसेंट, चार परसेंट, एक परसेंट, छह परसेंट। जो प्लाज्मा होता है उसकी बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है। तो प्लाज्मा में जो लोहे की मात्रा होती है वो होती है कितने? एक परसेंट मात्रा होती है। कितने? एक परसेंट मात्रा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? जो आयरन की कमी होती है उससे कौन सा रोग होता है? जिंजीवाइटिस होता है, मलेरिया होता है, स्कर्वी होता है, एनीमिया होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन कौन सा होता है भी? एनीमिया रोग हो जाता है आयरन की कमी के कारण। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मांस, मछली, यकृत, अनाज, सेब, खुमानी, यह सब अच्छे स्रोत किसके हैं? प्रोटीन के, आयरन के, कार्बोज के या फिर वसा के? मांस, मछली, यकृत, अनाज, सेब, खुमानी, ये सब किसके हैं भाई? आयरन के अच्छे स्रोत हैं। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है चौलाई साग में, चौलाई साग जो होता है किसका कितना आ, कितना आयरन होता है? जो चौलाई साग होता है उसमें कितना आयरन होता है? दस पॉइंट जीरो पाँच ग्राम, चौदह ग्राम, आठ ग्राम, इक्कीस पॉइंट चार ग्राम। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है।
फटाफट भी आंसर दीजिएगा कौन सा बिल्कुल राइट होगा। तो चौलाई जो होता है उसमें 21.4 ग्राम क्या होता है? आयरन होता है। 21.4 ग्राम आयरन होता है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है तुम्हारा बच्चों में हीमोग्लोबिन का कितना स्तर होता है? जो बच्चे होते हैं उनमें हीमोग्लोबिन का कितना स्तर होता है वो बताना। 10 से 12 ग्राम प्रति 100 एम एल, सात से 8 ग्राम प्रति 100 एम एल, 9 से 10 ग्राम प्रति 100 एम एल, 4 से 10 ग्राम प्रति 100 एम एल। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। बच्चों में हीमोग्लोबिन की कितनी मात्रा का स्तर होता है? तो भाई 10 से 12 ग्राम प्रति 100 एम एल होता है। कितना? 10 से 12 ग्राम प्रति 100 एम एल होता है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। लोहा के स्रोत हैं, लोहा के स्रोत कौन से हैं? मेथी साग, सोयाबीन, ज्वार, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो लोहा के स्रोत कौन से हैं? मेथी साग भी है, सोयाबीन भी है, ज्वार भी है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी अपना रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है तुम्हारा गर्भावस्था में हीमोग्लोबिन की कितनी मात्रा आवश्यक होनी चाहिए? जो गर्भावस्था होती है उस समय हीमोग्लोबिन की कितनी मात्रा होनी चाहिए? 10 ग्राम प्रति 100 एम एल, 30 ग्राम प्रति 100 एम एल, 12 ग्राम प्रति 100 एम एल, 25 ग्राम प्रति 100 एम एल। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। निम्नतम कितनी होनी चाहिए? 10, अधिकतम 12। तो क्या गर्भावस्था में कितनी होगी भाई? 12 ग्राम प्रति 100 एम एल रहने वाली है। कितनी? 12 ग्राम प्रति 100 एम एल रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लाल रक्त कणिकाओं में सॉरी लाल रक्त कणिकाओं के टूटने का क्रम बढ़ जाना कहलाता है। अगर लाल रक्त कणिकाएं टूटने की संख्या बढ़ जाती है तो उसे क्या कहते हैं? हीमोलाइसिस, हीमोग्लोबिन, रक्त का थक्का या फिर हीमोग्लूटिन। हीमोग्लूटिन राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। ग्लूटिन थोड़ी होगा, जमाव थोड़ी होगा, रक्त का थक्का बनेगा और हीमोग्लोबिन तो नाम ही है। तो राइट आंसर क्या जाएगा? हीमोलाइसिस। कौन सा जाएगा? हीमोलाइसिस रोग रहने वाला है। लाल रक्त कणिकाओं के टूटने से क्रम बढ़ जाने पर क्या होगा? हीमोलाइसिस रोग उत्पन्न हो जाएगा। आगे देखते हैं, लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है 90 दिन, 120 दिन, 150 दिन या फिर 100 दिन। लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है कितना होता है ये आपको बताना है। तो जो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं उनका जीवन काल होता है 120 दिन। कितना होता है भाई? 120 दिन होता है। रेड कैसे याद करेंगे? रेड, रेड मतलब रा, ठीक है, इस प्रकार से होगा ना आर, तो यहाँ पर एक समझ लीजिए, दो समझ लीजिएगा, तो 120 दिन आराम से याद रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अस्थि मज्जा के निर्माण किसका होता है? अस्थि मज्जा में सॉरी अस्थि मज्जा में निर्माण किसका होता है? लाल रक्त कणिकाओं का, प्लेटलेट्स का, श्वेत रक्त कणिकाओं का, ये सभी का।
ये सभी का किसका होता है भाई? ये सभी का होता है। लाल रक्त कणिकाओं का भी होता है, प्लेटलेट्स का भी होता है और श्वेत रक्त कणिकाओं का भी होता है। डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और प्लेटलेट्स सभी का होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। आगे देखते हैं, कह रहा है एनीमिया के दो प्रकार होते हैं, वह कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। एनीमिया के दो प्रकार होते हैं, आर्थ्रोक्रोमिक माइक्रोसिटिक, हाइपोक्रोमिक माइक्रोसिटिक। आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा, आबा दोनों होंगे, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर तो दे ही रखा है ना, यहाँ पर तो दे ही रखा है, दो प्रकार होते हैं। एक होता है तुम्हारा आर्थोक्रोमिक माइक्रोसिटिक और दूसरा होता है कौन सा, हाइपोक्रोमिक माइक्रोसिटिक। दोनों यहाँ पर दे रखे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इनको दोनों को याद कर लेना, अभी भी एग्जाम में पूछ सकता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भाई यहाँ पर देखना है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आयरन का अवशोषण कहाँ होता है? आयरन का जो अवशोषण होता है वो कहाँ होता है? छोटी आंत में, यकृत में, बड़ी आंत में या फिर किडनी में? तो कहाँ होंगे अवशोषण? अवशोषण सभी कहाँ होते हैं भाई? छोटी आंत में होते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है आयरन के अवशोषण में कौन मदद करता है? Protein, vitamin C, vitamin D या वसा? आयरन का जब अवशोषण होता है तो उसमें कौन मदद करता है? तो आयरन के मदद के अवशोषण के मदद में कौन करता है भाई? विटामिन सी मदद करता है। कौन करता है? विटामिन सी मदद करता है आयरन के अवशोषण में छोटी आंत के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर भाई अपने कितने क्वेश्चन आते हैं? हाँ, तो यहाँ पर अपने आते हैं भाई 80 प्लस क्वेश्चन कितने होते हैं? 80 प्लस क्वेश्चन हमने देख लिए हैं, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट हमने चैप्टरों को देखा, ठीक है। किस में देखा? ये अपना हो जाता है फर्स्ट सेमेस्टर का हो जाता है, सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, फूड न्यूट्रिशन ऑफ हाइजीन, ठीक है। मतलब आहार पोषण स्वच्छता को हमने यहाँ तक देख रखा है, आयरन तक। इसके आगे हम क्या देखने वाले हैं? आयोडीन देखेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। ये वीडियो का पार्ट हमारा हो जाता है पार्ट नंबर 5, ठीक है। तो फ्रेंड्स लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। जिसको PDF चाहिए डिस्क्रिप्शन में रखा है टेलीग्राम का लिंक, वहां पर देखा फिर आपको लिंक मिलेगा इसका और वहां पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत सभी के लिए।